जूप आप बोलते हैं जूप मैं नहीं बोलता हूँ भारत माता की हतिया आपने मनिपूर में की उने मनिपूर में हिंदुस्तान की हतिया की है सिरब मनिपूर की लई हिंदुस्तान की हतिया की है इनकी राजनेती ने सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने मुझे लोक सभा में री इंस्टेट किया और पिछली बार जब मैं बोला पिछली बार जब मैं बोला तो शाहिद मैंने आपको थोड़ा कश्ट भी पहुचाया क्योंकि मैंने इतनी जोरों से अदानी जी पे फोकस किया कि जो आपके senior नेता है शाहिद उनको थोड़ा कश्ट हुआ तो वो जो उनको कश्ट हुआ पिछली पहुआ नेता है आपके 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 तो तो वो जो कश्ट हुआ उसका उसका असर शायद आप पे भी दोड़ा हुआ तो इसके लिए मैं आप से माफी मांगता हूँ मगर मैंने सिर्फ सचाई रखी थी मगर मगर आज आज जो आज जो मेरे बीजेपी के मित्र है आज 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 आपको ड़ने की ज़रूद नहीं है आज जो मेरा भाशन है और आप जरो माद, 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 जरो म आज कोई घबराने की जरुरत नहीं है, आज मैं अपना भाशन में जो भाशन है वो अधानी जी पे नहीं बोलने जा रहा हूँ, तो आप रिलाज्स कर सकते हैं, आप शांत रह सकते हैं, क्योंकि मेरा भाशन आज दूसरी डारेक्शन में जा रहा है रूमी ने कहा था, रूमी ने कहा था, जो शब रूमी ने कहा था, जो शब दिल से आते हैं, वो शब दिल में जाते हैं, तो आज मैं दिमाग से नहीं बोलना चाह रहा हूँ, मैं दिल से बोलना चाह रहा हूँ, और मैं आज आप लोगों पर इतना अक्रमन नहीं करूंगा, मतलब एक दो गोले जरूर मारूंगा, मगर इतना नहीं मारूंगा, तो आप रिलाक्स कर सकते हैं, पिछले साल एक सो तीस दिन के लिए, मैं भारत के एक कोने से दूसरे कोने तक गया, अकेला अकेला नहीं, बहुत सारे लोगों के साथ, हमारा टाइम खत्म करने का साजेशन, इसे ही हो जिए सामधर, अधिर, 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 समुन्दर के टट से, माले सदाश्य फ्लीच ऐसे धमकाने का बात की मत बहुत है आपे, मैं समुन्दर के टट से, कश्मीर के बर्फीली पहाडी तक चला, नहीं लदाक को मैंने नहीं छोड़ा, यात्रा अभी खतम नहीं हुई है, यात्रा जारी है और जरूर लदाक आएंगे, गबराइए मत, बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा, यात्रा के दौरान, यात्रा के बाद, किराहुल, तुम क्यों चल रहे हो, क्या, तुम्हारा लक्ष क्या है, कन्या कुमारी से, कन्या कुमारी से कश्मीर तक क्यों जा रहे हो, और जब वो मुझसे पूछते थे, शुरुवात में मुझे, मेरे मुझसे जवाब नहीं निकलता है, शायद मुझे ही नहीं मालूम था, कि मैंने ये यात्रा क्यों शुरू की, जब मैं, कन्या कुमारी से शुरू हुआ, मैं सोच रहा था, मैं हिंदुस्तान को देखना चाहता हूँ, समझना चाहता हूँ, लोगों के बीच में जाना चाहता हूँ, मगर गहराई से मुझे मालूम नहीं था, थोड़ी देर में, मुझे बात समझ आने लगी, जिस चीज से मुझे प्यार तर था, जिस चीज के लिए मैं मनने को त्यार हूँ, जिस चीज के लिए मैं मोदी जी की जेलों में जाने को त्यार हूँ, जिस चीज के लिए मैंने दस साल हर रोज गाली खाई, उस चीज को मैं समझना चाहता था, ये है क्या, जिस ने मेरे दिल को इतनी, जिस चीज ने मेरे दिल को इतनी मजबूती से पकड़ रखा था, उसको मैं समझना चाहता, शुरुआत में जैसे मैंने शुरू किया, सालों से मैं हर रोज 8-10 किलोमेटर दोड़ता हूँ, तो मेरे दिमाग में था, कि अगर मैं 10 किलोमेटर दोड़ सकता हूँ, तो 25 किलोमेटर चलने का क्या मतलब, कोई बड़ी बात नहीं है, कि मैंने सोचा था, आज मैं उस भावना को देखूँ, तो वो अहंकार था, कि मैं ये कर सकता हूँ, ये कुछ नहीं है, तो मेरे दिल में उस समय अहंकार था, मगर भारत अहंकार को एक दम मिटा देता है, एक सेकंड में मिटा देता है, तो हुआ क्या? दो-तीन दिन में, मेरे घुटने में दर्द शुरूओ गया, पुरानी इंजरी थी, और जबर्दस दर्द, हर रोज मैं उठूँ, और मेरे घुटने में दर्द, हर कदम में दर्द, तो पहले दो-तीन दिनों में, जो अहंकार था, जो मतलब, भेडिया जो निकला था, वो चीती बनने था, एक दम, जो हिंदुस्ताइन को अहंकार से देखने निकला था, वो पूरा पूरा अहंकार गायब हो गया, और रोज, मैं डर डर के चलूँ, कि क्या मैं कल चल पाऊंगा, यह यह मेरे दिल में डर था, और जब भी यह डर बढ़ता था, जब भी यह डर बढ़ता था, कही ना कहीं से, कोई ना कोई शक्ती, मेरी मदद कर देती, एक दिन, मैं सेह नहीं पा रहा था, एक छोटी सी लड़की आती है, मुझे चिठ्थी दे देती, मैंने चिठ्थी खोली, आठ साल की थी उसमें लिखा था, राहुल, I am walking with you, don't worry, उसने मेरे पैर में चोट देखी, और उसने अपनी शक्ती मुझे देगी, सिर्फ उसने नहीं, लाको लोग, और शुरुआत में, जब मैं चल रहा था, कोई किसान आता था, कोई किसान आता था, मैं एक दम उसको, पहले उसको अपनी बात बताता था, कि आपको यह करना चाहिए, आपको इस प्रकार से काम करना चाहिए, मगर इतने लोग आए, हजारों लोग आए, कि थोड़ी देर में मैं बोल नहीं पाया, मैं जो मेरे दिल में बोलने का डिजायर था वो बंद हो गया, बोली नहीं पाया, क्योंकि इतने लोगों से बोलना था, और एक सननाटा सा चाह गया, भीड की आवाज थी, भारत जोड़ो, भारत जोड़ो, भारत जोड़ो, और जो मेरे से बात करता था, उसकी आवाज में सुनता गया, हर रोज, सुबह 6 बजे से, रात 7-8 बजे तक, आम आदमी, गरीब, अमीर, बिजनसमैन, किसान, मजदूर, सब के आवाज, आरहों, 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 आप, आप कल से रुके, आप थोड़ा और रुक लाओ, 5-10 मिल रुक जाओ, तो, यह चलता गया, मैं, बात सुनता गया, और फिर, मेरे पास एक किसान आया, और किसान ने हाथ में, रुई पकड़ी हुई थी, और उसने मुझे कहा, मेरे आप में देख कर उसने मुझे अपना, वो रुई, रुई का बंदल दिया, और उसने कहा, राहुल जी, यही बचा है मेरे खेत का, मेरे खेत का, ये ही बचा है, और कुछ बचा नहीं है, मैने उससे जो, मैं नॉर्मली सवाल पूछता था, भाहiva आपको भीमा का पैसा मिला, वो पूछा। और किसान ने मेरा हाथ पकड़ा, किसान मुझे कहता है, कि नहीं राहुल जी, मुझे बीमा का पैसा नहीं मिला हिंदुस्तान के बड़े उद्योग पतियों ने वो मुझसे छीन लिया मगर इस बार बड़ी अजीब सी चीज हुई जब मैंने किसान को देखा और वो मुझसे बोल रहा था तो जो उसके दिल में दर्द था वो मेरे दिल में आया जो उसके आँखों में शरम थी जब वो अपनी भीबी से बात करता था वो शरम मेरे आँखों में आई जब हाँ जब जब उसकी जो भूख थी वो मुझे समझाई और उसके बाद यात्रा बिल्कुल बदल गई मुझे भीड के वाज नहीं सुनाई देती थी मुझे सिर्फ उस व्यक्ति के वाज सुनाई देती जो मेरे साथ बात कर रहा है उसका धर्द उसकी चोट उसका दुक मेरा दुक मेरी चोट मेरा धर्द बन गया बाई और बेनो लोग कहते हैं लोग कहते हैं कि ये देश है कोई कहता है ये अलग-अलग भाशाएं है कोई कहता है ये जमीन है, मिट्टी है कोई कहता है ये धर्म है ये सोना है ये चांदी है मगर भाईो और बेनों सच्चाई है कि ये देश एक आवाज है ये देश शिरफ एक आवाज है ये देश इस देश की लोगों की अवाज है, इस देश के लोगों का दर्द है, दुख है, कटिनाईया है और अगर हमें इस अवाज को सुनना है, तो हमारे दिल में जो अहंकार है हमारे जो डिजायर्ज हैं, हमारे जो सपने हैं, उनको हमें परे करना पड़ेगा जब हम अपने सपनों को परे करते हैं, तब हमें हिंदुस्तान के आवाज सुनाई देती है तब तक हिंदुस्तान के आवाज हमें नहीं सुनाई देती है अब आप कहोगे, ये बात मैंने नॉन कॉन्फिदेंस मोशन में क्यों रखती है कि इसका क्या मतलब है कि भारत एक अवाज है भारत लोगों का दुख है भारत लोगों कक्ष्ट है मुश्किले हैं क्यों कि बाई और बेहनों ऌशन пошत सप्हें भी मिलेगा हुं अुलो नो यह सब्सक्राइब के अब हमें बत रोकेगा अब हमें 처 Intellect 협 has a मैं मत रोकेगा फिर देख रे तो स्टीकर सर बारत एक आवाज है भारत इस देश के सब लोगों की आवाज है और अगर हम उस अवाज को सुनना चाहते हमें अहंकार को नफरत को मिटाना पड़ेगा स्पीकर सर कुछी दिन पहले मैं मनिपूर गया हमारे प्रधान मंत्री नहीं गए आज तक नहीं गए क्योंकि उनके लिए मनिपूर हिंदुस्तान नहीं है मैंने मनिपूर शब्द प्रयोग किया मगर आज की सच्चाई ये है कि मनिपूर नहीं बचा है मनिपूर को आपने दो भाग में कर दिया है मनिपूर को आपने बाट दिया है तोड़ दिया है मैं मनिपूर में रिलीफ कैम्प में गया रिलीफ कैम्प में आज आ रहा हूं आज आ रहा हूं मनिपूर में रिलीफ कैम्प में मैंने महिलाओं से बात ती जिए तुर देखेंगेंगे मैं बनेपूर गया और मनेपूर के कैम्प्स में मैंने महिलाओं से बात की बच्चों से बात की जो हमारे प्रदान मंत्री जी ने आज तक नहीं किया एक महिला मुझे कहती है मैंने उनसे पूछा बेहन क्या हुआ आपके साथ एक-एक मंत्री बोलने एक-एक मंत्री खड़े होके बोलने इह सब्सक्राइब आपके खड़े होगे गए तो पूरे तो ओदेस्ट栉र एपकेक पूरे सब खड़े होगे तो पूरा देश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् गरहेट होगा मैं बहुत साही महिला हो से बात कीया मगर मैं आपको दो धारन देना चाहता हूँ एक महिला मुझे कहती है क्या हुआ तुम्हारे साथ कहती है मेरा चोटा सा बेता एकी बच्चा था मेरा एकी बच्चा था मेरा मेरे सामने मेरे आखों के सामने उसको गोली मारी है मैं पूरी राथ आप सोचिए आप अपने बेटों के बारे में सोचिए मैं पूरी राथ उसकी लाश के साथ लेटी रही जूप नहीं जूप आप बोलते हो जूप मैं नहीं बोलता हूँ मैं पूरी रात उसकी लाश के साथ लेटी रही और फिर मुझे डर लगा मुझे डर लगा मैंने अपना घर छोड़ दिया जो भी मेरे पास था वो मैंने छोड़ दिया मैंने उनसे पूछा कुछ तो लाई होगी कहती है नहीं सिर्फ मेरे जो कपड़े हैं ये मेरे पास हैं और फिर इदर उदर ढूंटती है और एक फोटो निकालती है और मुझे कहती है ये ही मेरे पास अब बची है एक और एक और उधारन एक और उधारन दूसरे कैंप में मैं एक महला मेरे सामने आती है मैं उससे पूछता हूँ तुम्हारे साथ किया हुआ? किया हुआ तुम्हारे साथ? और जैसे ही मैने यह सवाल पूछा जैसे ही मैने यह सवाल पूछा आप महिला का दर्द नहीं सुन सकते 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 जैसे ही मैंने उससे ये सवाल पुछा बैठो जैसे जैसर जैसर श्राम करिए जैसे ही मैंने उससे सवाल पूछा तुम्हारे साथ क्या हुआ वैसे ही एक सेकंड में वो कांपने लगी उसने अपने दिमाग में वो दृष्टे देखा और वो बेहोश हो गई मेरे सामने कापती हुई बेहोश हो गई तो ये मैंने आपको सिरफ दो धारन दिया है श्पीकर सर इन्होंने मनिपूर में हिंदुस्तान की हतिया की है इनकी राजनेती ने मनिपूर को नहीं हिंदुस्तान को मनिपूर में मारा है हिंदुस्तान को कतल किया है हिंदुस्तान का मुडर किया है प्लीज प्लीज प्लिज्ट तो दिन बात प्रिया है उनसे सवाल पूरता हूँ जानों रोमा को लॉटिस में लेते हुए है इसके आज इजार कॉंग्रेस पार्ती है राहू गांदी को पार्पी मंगा चाहिए राहू गांदी का कॉंग्रेस पार्ती है सुक्राप चैंज को नहुं करूल नियुप प्रती ने लिएजा गांदी को पिसे सौने पाइज बुन है जोगे सारा कॉंगरस पाटिस के जानी हो दियो हुए ओके बागाँ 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 यहाँ यहहaly पेजमन्स गया बागाँ सिरेकित भागाँ आपनेड़ आपनेड़ अबशने शुम आचाते हैं... प्लिस बीठी... बैठिये, फिलीच बैठिये फिलीच बैठिये फिलीच गला org थैंक यू ताहिको कोडिये प्लीच भाव झाला दmoi भाव के अधिया और मीकोर जा प्लीज बेटिये, प्लीज बेटिये, प्लीज बेटिये, प्लीज बालु जी, प्लीज बालु जी, प्लीज बालु जी, प्लीज एक मिट प्लीज, प्लीज बेटिये, मानिय सदक्ष्य गान, जिस तरीके का व्यहार आप टेबिल पर आचर कर रहे हैं, इस तरीके से सदर नी चलेगा, ये तरीका ठीक नहीं है, जब मैं ने सिजी को खाया है तो खाया, इसे सदर नी चलेगा, लगाज है। पर एप जी विधा जलत तरीका नो जयो ऐसे सरेंचने वाला निये जो मांने सोदेशन टेविल पाया है उनके खिलाबकार्वाई होगी फिर इंट है अब बहुत है तो पर बैठिए है अब भी आप भी बैठिए है आप उब बैठिए है आप भी वेठिए है पते विदे आप है मान नहीं मंत्री जी भाठा रसACE बाहरत मानते टेर है है रहे पारत माता मैं बहुत ज censorship सुन रहा हो इसका तरीका ये नहीं है उचित हो कि आ टेबिल पर आनाइं गलत जैसे मैं जैसे मैंने maybe you sir please जैसे मैंने please brother जैसे जैसे मैंने बाशन के शुरुवात में बोला भारत एक आवाज है भारत हमारी जन्ता की आवाज है दिल की आवाज है उस अवाज की हतिया आपने मनिपूर में की इसका मतलब भारत माता की हतिया आपने मनिपूर में की भारत माता को आपने मनिपूर के लोगों के मारा आपने मनिपूर के लोगों को मार कर भारत की हत्या की है आप देश द्रोही हो आप देश भग नहीं हो आप देश प्रेमी नहीं हो आप देश द्रोही हो आपने देश की हत्या मनिपूर में की प्लीज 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 पेड़ें अब सवाल उखता है निए बेटना चाहते है आप पेड़ना चाहते हैं इसलिए आपके प्रधार मंतरी मणिपूर में नहीं जा सकते हैं मनिपूर में हिंदुस्तार की हतिया कि है मनिपूर में मनिपूर के लोगों के दिल में आप भारत माता के रखवाले नहीं हो आप भारत माता के हतिया रहे हो अप्रीज मानिपूर में प्लीज मानिपूर प्लीज अधियर नियुक्ति इस मानिपूर कि अधियर अधियर और बारत मां हमारी मा है हमें सदन में बोलते समें सैंब भरतना ही है एक मेरी मां यहां बैटिए दूसरी मां को अपने मनिपूर में मा रहा है और हर रोज जब तक आप हिंसा को बन नहीं करोगे तब तक आप मेरी मा के अधिया कर रहे हूं हिंदुस्तान की सेना मनिपूर में एक दिन में शांती ना सकती है हिंदुस्तान की सेना का आप प्रयोग नहीं कर रहे हो क्योंकि आप हिंदुस्तान को मनिपूर में मारना चाहते हो तो अगर नरेंडर मोधी जी हिंदुस्तान के अवाज नहीं सुनते है अगर हिंदुस्तान के दिल की आवाज नहीं सुनते हैं तो किसकी आवाज सुनते हैं दो लोगों की दो लोगों की आवाज सुनते हैं इसकी आवाज सुनते हैं इसकी आवाज सुनते हैं और इसलिए सुनते हैं नुद गलत तरीका माने सुधेश आपका गलत तरीका है आप सीनियर सुधेश आप इस तरीके का अब बात करिए लेकिन इस तरीके से पोउच्ट में लाना ये उचित नहीं है किसी तरीके से रावन रावन दो लोगों की सुनता था मेगनात और कुम्बकरण वैसे ही नरेंद्र मोदी दो लोगों की सुनते हैं अमिद्शा और अदानी भाई और बेड़ो लंका को लंका को हनुमान ने नहीं जलाया था अबली का सदय है कि अमिक आपक से अरहा स्पस्रां था और प्रइज को ऐब करे मंट्यकर करने था था हिसे तया आप कुल्ड़े देश में करो से भी पेड़े भेड़े हो पुरे देश में आप कैरह समय पेक रहे हो अपने मरिपूर में दीरूया की अप्स अब पर चिंगार ये लगा दी, अब आप भर्यानों में कर रहे हो, पुरे देश को आप जलाने में लगे हो, आप पुरे देश में भारत माता की हतिया कर रहे हो, धन्यवाद की करूद। आप सदन में किस तरीके का बोलना चाहते हैं, ये सदन मानने सदेश ये छंसद है, प्रीज बेठिए, प्रीज बेठिए, प्रीज बेठिए, प्रीज बेठिए! आप प्रीज बेठिए! आप प्रीज बेठिए!